अच्छा, एक, एक बार बताइए, ए I am I am के हैं असदुद्दीन Owaisi, 2017 में बहुत चुनाव नहीं लड़े थे, इस बार लगातार वो प्रचार कर रहे हैं, आज भी रैली है, लगातार करते हैं। उनकी वजह से समाजवादी पार्टी को फायदा होगा या नुकसान होगा, कुछ कैलकुलेशन किया है आपने?
समाजवादी पार्टी अपने मुद्दों को लेकर के जा रही है और समाजवादी पार्टी अपने काम को जनता के बीच में रख रही है। समाजवादी पार्टी का एक अपना संगठन है और समाजवादी पार्टी की एक अपनी विचारधारा है, उसको लेकर के जा रही है। किस दल से गठबंधन करना है, नहीं करना है, ये पार्टी का अपना हमारा फैसला है। और राय मशवरा कर करके जहां तक सवाल उनके दल से है, उनके दल से समाजवादी पार्टी का कोई समझौता नहीं हो रहा।
तो आप 6 से कर लिए तो वो क्यों अछूत हैं?
उनका ट्रैक रिकॉर्ड और स्टेटमेंट कई बार ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को लाभ पहुंचाते हैं।
मतलब आप भी वही बात कर रहे हैं कि बीजेपी की बी टीम वाली।
अ, मैं ये नहीं कहूंगा, लेकिन बीजेपी ज्यादा बेहतर समझती है।
बहुगुणा जी का एक और सवाल है
कि आपने अभी अयोध्या के ट्रस्टों को लेकर के और, और मीटिंग्स में भी तमाम आरोप लगाए हैं इस सरकार पे, वर्तमान सरकार योगी सरकार पे, तो क्या आप अपनी सरकार बनने के बाद इन सब मामलों की जांच कराएंगे?
अ, समाजवादी सरकार बनती है तो जांच तो ऑर्डर की है इस सरकार ने भी, इस सरकार ने भी स्वीकार किया है कि कोई गलती हुई है, इसलिए जांच ऑर्डर की है। सबसे पहला काम ये होगा कि रजिस्ट्री कैंसिल होनी चाहिए उन लोगों की, अधिकारी और जिन्होंने वहां पर जमीन ली है। वहां भगवान श्री राम के मंदिर के लिए जगह है, तो उन्हीं का मंदिर और अच्छा कैसे बने और इंफ्रास्ट्रक्चर उसके साथ साथ और क्या हम सहूलियत लोगों को देंगे, उसके लिए काम हो। लेकिन ये लोग जो कब्जा करना चाहते हैं, जो रजिस्ट्रियों में लूटना चाहते हैं, कम से कम उसकी जांच की रिपोर्ट सरकार लाएगी अब, क्योंकि जांच कर ही रही है सरकार। सरकार ने भी जांच ऑर्डर की है, इसका मतलब सरकार ने स्वीकार किया है गलती हुई है सरकार से, पार्टी जानबूझकर उठा रही है।
बस आखिरी सवाल, ये चुनाव मंडल पे होगा कमंडल पे होगा?
चुनाव उत्तर प्रदेश की खुशहाली और विकास के लिए होगा।
ABP News Aapko Rakhe Aagey.